Purchase your tracks today.
Hello students, welcome back to my channel. I am Sneha Diwedi और आज के video Lecture में हम करने वाले हैं Exercise 5.2 का Question number 12। ठीक है, आ, तो देखिए स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को कैसे करना है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। Two APs have the same common difference. दो AP हैं जिनका कॉमन डिफरेंस क्या है, सेम है। The difference between hundred term is 100। What is the difference between their thousand term? क्या बोला है, सबसे पहले क्या बोला है, दो AP हैं और जिनका कॉमन डिफरेंस सेम है। सपोज एक AP को हमने ले लिया AP one, एक AP को मान लिया AP two. Suppose इस तरीके से दो AP हैं, मतलब दो अलग अलग सीक्वेंस हैं। अगर ये AP one है, सपोज मैंने बोला A क्या होता है, A, A plus D, second term यही होता है ना, A plus टू डी, ये 3rd term हो गया, comma A plus three D, dot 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 dot, यही चलता है ना हमारा AP। सपोज ये एक AP है और एक AP टू है, ठीक है। इसमें क्या कहा है, अब देखिए AP टू है तो हमने इसका A मतलब जिसका फर्स्ट टर्म है उसको अलग लिया। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा है कि दोनों का फर्स्ट टर्म सेम है, कहीं लिखा है क्या? नहीं लिखा, इसलिए हमने क्या किया, दोनों को अलग अलग लेना पड़ेगा। भाई किसी का फर्स्ट टर्म 2 है तो किसी का फर्स्ट टर्म 5 हो सकता है, इसने कहीं भी नहीं मेंशन किया। तो अब देखिए, अब यहाँ पे क्या करेंगे, ए प्लस, हम यहाँ पे डी भी चेंज कर सकते थे, बट इसने कह दिया जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम है, तो जो डी यहाँ लिया है वही डी हम यहाँ भी ले लेंगे। I hope आपको समझ में आया है सबको। तो ए प्लस टू डी, डी हमारा सेम लिया हमने, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि AP have the same common difference, the difference between 100 term. अब पहले हम ये कर लेते हैं, पहले दो AP ले ली और दो AP का डिफरेंस क्या ले लिया, सेम ले लिया, डॉट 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 ऐसे चलता रह-, जा रहा है nth term तक। अब देखिए, अब बोला difference between 100 term is 100, जो दोनों के 100 टर्म है, दोनों के 100 टर्म, फर्स्ट AP का 100 टर्म क्या होगा, ह-, अ, 100 term ऑफ AP one, ये लिख सकते हैं हमने जो मान लिया, कुछ भी लिखो आप, अगर कुछ भी ले रहे हो फर्स्ट AP अपने मन में कर रहे हो तो भी ले सकते हो। 100 टर्म ऑफ AP वन वो क्या हो जाएगा, ए प्लस नाइनटी नाइन डी, बताया है ना मैंने हमेशा, एक कम ले लो डी को, तो ए यहाँ पे ए क्या होगा, small A, no capital A, यहाँ पे हमारा ए क्या था फर्स्ट टर्म दिस प्लस 99 डी, राइट। अब क्योंकि दोनों का डिफरेंस बोला है, 100 टर्म का डिफरेंस 100 है, तो 100 टर्म ऑफ AP वन, अब 100 term of AP two. अब AP टू का हंड्रेड टर्म क्या हो जाएगा? A plus ninety nine D. अब दोनों का डिफरेंस कर देंगे, जिसकी वैल्यू क्या होगी? हंड्रेड। डिफरेंस मतलब माइनस कर देना है, तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो बहुत easily. A plus ninety nine D minus A plus ninety nine D. पूरे को माइनस करने का है ना, इसलिए मैंने ब्रैकेट लगा दिया। मैं चाहती तो डायरेक्ट भी कर सकती थी, माइनस और इसको भी माइनस, बट मैं पहले समझाना चाहती हूँ। इज इक्वल्स टू हंड्रेड। समझ आया क्या किया मैंने? आई होप क्लियर है। तो A plus ninety nine D plus minus is minus A, minus plus is minus ninety nine D. अब इससे ये कैंसिल, क्योंकि सेम है ना, प्लस है माइनस है माइनस हो जाएगा। अब ये ऐसे ही रहेगा, A minus A is equals to hundred. अब क्या बोला है, what is the difference between their thousand term. इनके थाउजेंड टर्म में क्या डिफरेंस होगा? हमने पहले तो ये निकाल लिया, ठीक। अब क्योंकि इसके बाद हम आगे कुछ सॉल्व करने लायक बच नहीं रहा है, तो हमने इसको ऐसे ही रख दिया। अब हम क्या करेंगे, इनके थाउजेंड टर्म का डिफरेंस पूछे तो थाउजेंड टर्म बिल्कुल एज इट इज कर देंगे जैसे हमें कहा है, ठीक है। बस यहाँ पे हम हंड्रेड ना लिखेंगे क्योंकि हमें इसकी वैल्यू नहीं पता। तो सबसे पहले हम लिखेंगे thousand, thousand term of AP one. AP one का जो थाउजेंड टर्म है वो क्या हो जाएगा? A plus nine hundred ninety nine D. Got it? Thousand term of AP two is equals to A plus nine hundred ninety nine D. अब दोनों का डिफरेंस बोला है <clears throat> तो दोनों का डिफरेंस कर देते हैं। <clears throat> अब इसकी वैल्यू हमें नहीं पता है, हमें नहीं पता क्या वैल्यू, तो हम बस इतना ही करेंगे इसको। A plus nine hundred ninety nine D minus A minus minus is plus nine hundred ninety nine D. ये इससे कैंसिल, बचा क्या ए माइनस ए। यहां लिखेंगे difference between their thousand term is equals to, ये इसकी वैल्यू है। तो क्या है इसकी वैल्यू?
ए माइनस ए। अब ए माइनस ए की क्या वैल्यू थी? हंड्रेड। तो क्या आया डिफरेंस? थाउजेंड टर्म का डिफरेंस भी क्या आ गया? हंड्रेड, राइट। आई होप आपको समझ में आया क्या है क्वेश्चन, कैसे करना है। बहुत इजी है, बस थोड़ा सा वो लगाना था कि दो AP दिए तो इस तरीके से सिंपल, इस तरीके से दो AP बना लो, राइट। और दो AP बनाने के बाद दोनों का डिफरेंस लिख लो, राइट। डी सेम रखना और ए अलग अलग लिखना फर्स्ट टर्म, क्योंकि हमें ए कहीं नहीं दिया है क्वेश्चन में कि फर्स्ट टर्म सेम है, डिफरेंट दिया हुआ है, इसलिए हमने ए को अलग अलग किया। फिर जो जो क्वेश्चन में कहा है, इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ क्वेश्चन पे फोकस करो रादर देन आंसर। जिस दिन क्वेश्चन पे फोकस करना स्टार्ट कर दिया, आंसर अपने आप आने लगेंगे। क्या किया मैंने? कुछ नहीं किया, जैसा क्वेश्चन ने कहा पहले मैंने फर्स्ट लाइन समझी क्या कहा, उसके अकॉर्डिंग किया, फिर आगे समझा उसने क्या किया, वही करती गई, जो क्वेश्चन कहता गया मैं वो वो करती गई और मेरा आंसर आ गया। आई होप आपको समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। शेयर करते रहिए अपने फ्रेंड्स को, जैसा आपको समझ में आए वैसे उनको भी समझ में आएगा। Okay, thank you, bye bye. Comment section में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि पता चले कि मेरी वीडियोस कैसी बन रही हैं, क्या ड्रॉबैक्स हैं, क्या उसमें कमी है, उसको मैं फिर इम्प्रोवाइज करूंगी, राइट। तब तक के लिए bye bye, take care, stay safe, stay at your home. अभी भी कोरोना बहुत स्प्रेड हो रहा है तो इसका खास तौर पे ध्यान रखिए। हैंड सैनिटाइज करते जाइए, सैनिटाइज से बेटर तो मैं समझूंगी कि हैंड वॉश करते रहिए, right. Bye bye, take care, thank you so much for watching my videos.